जय हिंद दोस्तों, HAMARA BIHAR में आपका स्वागत है। और दोस्तों, पिछले कुछ दिनों से वीडियो अपलोड नहीं हो रहा था क्योंकि मैं अस्वस्थ था, ठीक है। और धीरे धीरे अब सुधार हो रहा है स्वास्थ्य में, ठीक है, जिस कारण अब वीडियो रेगुलर आप लोग को मिलता रहेगा। और पिछले छः दिनों छः दिनों तक वीडियो आप लोग को नहीं मिला, इसके लिए हम क्षमा चाहते हैं। और आने वाले समय में, आने वाले वीडियो में पिछला जितना भी प्रश्न होगा करंट अफेयर्स का, सभी को धीरे धीरे करके शामिल कर लिया जाएगा। एक भी प्रश्न आप लोग का नहीं छूटेगा, ठीक है। और दोस्तों, इस वीडियो का अगर आप पीडीएफ डाउनलोड करना चाहते हैं तो हमारे टेलीग्राम चैनल से डाउनलोड कर सकते हैं। टेलीग्राम एप्लीकेशन में सर्च कीजिए HAMARA BIHAR HB और चैनल को ज्वाइन कीजिए। वहाँ पे आपको सारे दिन का पीडीएफ मिल जाएगा, हिंदी और इंग्लिश दोनों लैंग्वेज में। साथ ही आप मंथली पीडीएफ भी डाउनलोड कर सकते हैं टेलीग्राम चैनल से। और इस वीडियो के लास्ट में मैंने रिवीजन का दो प्रश्न रखा है, जिसका आंसर आप लोग को कमेंट बॉक्स में देना है, तो वीडियो लास्ट तक जरूर देखिए। तो चलिए शुरू करते हैं। तो दोस्तों, आज का पहला प्रश्न है, हाल ही में बिहार का कौन सा जिला 100% डिजिटल बैंकिंग वाला राज्य का पहला जिला बन गया है? तो 100% डिजिटल बैंकिंग वाला राज्य का पहला जिला बना है जहानाबाद। सी ऑप्शन इसका सही हो गया। जहानाबाद बिहार का पहला 100% डिजिटल बैंकिंग वाला जिला बन गया है। जहानाबाद जिला में 10,13,438 सक्रिय खाता धारकों में से 10,09,895 के पास कम से कम एक डिजिटल बैंकिंग उत्पादन यानी internet banking, debit card, mobile banking, UPI और दूसरी इसी तरह के सुविधाएं हैं। यह कुल सक्रिय खाता का निन्यानवे दशमलव छः पाँच प्रतिशत है। अब दोस्तों नाम आया है जहानाबाद का, तो चलिए इसके बारे में जानते हैं। तो जहानाबाद जिला जो है दोस्तों मगध प्रमंडल के अंतर्गत आता है। और दोस्तों अगर बात किया जाए मगध प्रमंडल का, तो ये लाइट ब्राउन कलर का जो एरिया देख रहे हैं यही है मगध प्रमंडल, जिसके अंतर्गत औरंगाबाद, अरवल, जहानाबाद, गया और नवादा आता है। और दोस्तों अगर बात किया जाए जहानाबाद के लोकेशन का, तो ये रहा जहानाबाद जिला, जिसका सीमा अरवल, पटना, नालंदा, गया से सट रहा है। और जहानाबाद जिला का स्थापना 1986 में हुआ है। इसका क्षेत्रफल 931 वर्ग किलोमीटर है। जनसंख्या है ग्यारह लाख पच्चीस हज़ार तीन सौ तेरह। जनसंख्या घनत्व बारह सौ नौ व्यक्ति प्रति वर्ग किलोमीटर। साक्षरता छियासठ दशमलव आठ जीरो प्रतिशत और लिंगानुपात 922 महिला प्रति 1000 पुरुष। यहाँ का प्रमुख फसल धान, गेहूं और मसूर है। प्रमुख नदियां फल्गु, दरधा और यमुनिया है। सितंबर 2001 में जहानाबाद जहानाबाद से अलग करके अरवल जिला बनाया गया था। यहाँ का प्रमुख मिट्टी पुरानी जलोढ़ या जिसको करैल केवाल भी मिट्टी भी कहते हैं पाया जाता है। जहानाबाद पांचवा सबसे न्यूनतम जनसंख्या वाला जिला है 2011 के जनगणना के अनुसार।
अगला प्रश्न है, हाल ही में बिहार की कौन सी संस्था तीन आईएसओ प्रमाण पत्र प्राप्त करने वाली देश की पहली संस्था बन गई है? तो बिहार राज्य बीज निगम इसका ए ऑप्शन सही हो गया, ठीक है। बिहार राज्य बीज निगम देश का पहला सरकारी संस्था बन गया है, जिसके अंतर्राष्ट्रीय मानक के अनुरूप बीज उत्पादन प्रबंधन और बीज की पारदर्शिता प्रणाली पर भारतीय मानक ब्यूरो ने अपनी मुहर लगा दी है। देश भर में उत्कृष्ट कार्य करने वाली संस्थाओं को आईएसओ प्रमाण पत्र देने वाली इस संस्था ने बिहार बीज निगम को तीन क्षेत्र में आईएसओ प्रमाण पत्र दिया है। भारतीय मानक ब्यूरो द्वारा गुणवत्ता प्रबंधन पद्धति प्रमाणन, पर्यावरण प्रबंधन पद्धति प्रमाणन और रिश्वत विरोधी प्रबंधन प्रमाणन के लिए यह प्रमाण पत्र यानी आईएसओ सर्टिफिकेट दिया गया है। अगला प्रश्न है, हाल ही में सितंबर माह से बिहार के किस जिला में बने पहला चलंत कंटेनर ई पावर स्टेशन कार्य करने लगेगा? तो बिहार के तीन जिला में, ठीक है, बिहार के तीन जिला में यह बनाया गया है जो कि पहली बार है और यह पायलट प्रोजेक्ट के तौर पे बिहार में शुरू किया गया है जो कि यह फ्रांस की टेक्नोलॉजी है और ये जो चलंत कंटेनर ई पावर स्टेशन जो है ये पटना, मुजफ्फरपुर और समस्तीपुर में स्थापित किया गया है। तो डी ऑप्शन सही हो गया, उपयुक्त सभी। फ्रांस के ने उन्नत टेक्नोलॉजी की बदौलत कंटेनर में चलंत पावर सब स्टेशन बनाया है, जिसे बिहार में पायलट प्रोजेक्ट के तौर पर छः पावर स्टेशन को आयात किया गया है। इस तरह के पटना में चार, मुजफ्फरपुर में एक और समस्तीपुर में एक ई पावर हाउस स्थापित किया गया है, जिसमें से चार पावर हाउस जो है सितंबर माह से कार्य करना शुरू कर देगा। अगला प्रश्न है, बुनियाद केंद्र किससे संबंधित है? तो बुनियाद केंद्र दोस्तों वृद्धजन, दिव्यांगजन और विधवा इन तीनों से संबंधित है, तो डी ऑप्शन सही हो गया, उपयुक्त सभी। राज्य के सभी 101 अनुमंडल में बुनियाद केंद्र संचालित है, जिसमें दूर दराज सुदूर क्षेत्र ग्राम स्तर पर शिविर लगाकर लक्षित लाभार्थियों, वृद्धजनों, दिव्यांगजनों और विधवाओं को सेवा पहुँचाने प्रदान करने के उद्देश्य से सभी जिला स्तरीय बुनियाद केंद्र पर बुनियाद संजीवनी सेवा मोबाइल थेरेपी वैन उपलब्ध कराई गई है। अब क्या काम है इसका? तो बुनियाद केंद्र एवं बुनियाद संजीवनी सेवा में जो उप, सेवाएं उपलब्ध कराई जाती हैं वो इस प्रकार है। आधुनिक मशीन एवं एक्सरसाइज तकनीक के माध्यम से विभिन्न प्रकार के शारीरिक विकार का निदान एवं देखभाल, वाक तथा श्रवण संबंधी जांच, आंखों की जांच, नवजात शिशु के श्रवण दिव्यांगता की जांच की व्यवस्था, कृत्रिम अंग एवं सहायता उपकरण संबंधित मार्गदर्शन, स्वास्थ्य संबंधी आपातकालीन स्थिति पर लाभार्थियों को अस्पताल भेजने की व्यवस्था, बुनियाद संजीवनी सेवा के माध्यम से सुदूर क्षेत्र ग्रामीण स्तरीय सेवाएं, अस्थायी रात्रि विश्राम व्यवस्था, केवल विशेष परिस्थिति में जरूरतमंद लाभार्थियों हेतु जिला स्तरीय बुनियाद केंद्र पर उपलब्ध। सामाजिक सुरक्षा पेंशन, सामाजिक सुरक्षा के अन्य कार्यक्रमों से संबंधित योजनाओं का लाभ प्राप्त करने के लिए मार्गदर्शन, 50 वर्ष से अधिक उम्र के व्यक्तियों को चश्मा का निःशुल्क वितरण और आवश्यक कानूनी एवं अन्य प्रकार की परामर्श।
अगला प्रश्न है, हाल ही में किस देश ने बिहार को अपना टूरिज्म पार्टनर बनाया है? तो दक्षिण अफ्रीका ने बिहार को अपना टूरिज्म पार्टनर बनाया है। बी ऑप्शन इसका सही हो गया। Constable general of India Johannesburg दक्षिण अफ्रीका ने बिहार को अपना टूरिज्म पार्टनर बनाया है। और बिहार सरकार के पर्यटन विभाग के साथ मिलकर दक्षिण अफ्रीका यहाँ के दर्शनीय स्थल और पर्यटन सुविधाओं के प्रचार प्रसार के लिए कार्यक्रम की रूपरेखा तय करेगी। इसके लिए मुख्यमंत्री ने भी सहमति व्यक्त की है। इस मामले में constable general of India Johannesburg Anju Ranjan ने मुख्यमंत्री नीतीश कुमार से भी मुलाकात की है। अगला प्रश्न है, हाल ही में बिहार के किस विश्वविद्यालय में मिल्खा सिंह खेल परिसर का उद्घाटन किया गया है? तो मिल्खा सिंह खेल परिसर का उद्घाटन किया गया है दक्षिण बिहार केंद्रीय विश्वविद्यालय में। बी ऑप्शन इसका सही हो गया। नेक्स्ट है, अर्धजल किस फसल की नई प्रजाति है? तो धान की नई प्रजाति है अर्धजल, ठीक है, ए ऑप्शन सही हो गया। धान की नई प्रजाति अर्धजल किसानों के लिए वरदान साबित हो रही है। इस नई प्रजाति को किसानों तक पहुंचाने के लिए कृषि प्रौद्योगिकी एवं प्रबंधन अभिकरण ने एक अभियान चलाया है। इससे किसानों की लागत में 30 प्रतिशत की कमी आ रही है और उत्पादन में 10 से 15 प्रतिशत की वृद्धि हो रही है। यह फसल 120 से 125 दिनों में तैयार हो जा रही है और इसका उत्पादन 50 से 55 क्विंटल प्रति हेक्टेयर है। नेक्स्ट है, बिहार के किस अस्पताल में न्यूक्लियर मेडिसिन की सुविधा सुविधाएं उपलब्ध कराई जाएगी? तो एम्स पटना में बी ऑप्शन सही हो गया। पटना एम्स में न्यूक्लियर मेडिसिन के लिए गामा कैमरा वाली मशीन लगाई गई है। इस मशीन से शरीर में छुपे कैंसर का समय रहते पता लगाया जा सकेगा। नेक्स्ट है, हाल ही में आई एक रिपोर्ट के अनुसार बिहार का कुल प्रजनन दर 2019-20 में घटकर कितना हो गया है? तो तीन दशमलव जीरो सी ऑप्शन इसका सही हो गया। बिहार का प्रजनन दर 2015-16 में चार में तीन दशमलव चार थी और अब 2019-20 में यह घटकर पाँच में तीन हो गई है। ग्रामीण क्षेत्रों में यह दर तीन दशमलव एक तथा शहरी क्षेत्र में दो दशमलव चार है। इस आंकड़े के अनुसार बिहार की जनसंख्या वृद्धि अब नियंत्रित में, नियंत्रण में आती दिख रही है। नेक्स्ट है, हाल ही में पटना के तर्ज पर बिहार के किस जिला में खादी मॉल स्थापित करने की घोषणा की गई है? तो यह भागलपुर में स्थापित किया जाएगा। डी ऑप्शन सही हो गया। पटना के तर्ज पर भागलपुर में भी जल्द खादी मॉल खोला जाएगा। भागलपुर के नाथनगर में उद्योग विभाग के जमीन पर बुनकरों के लिए ट्रेनिंग सह कम्युनिटी सेंटर का निर्माण जल्द किया जाएगा। जल्द ही बिहार अपनी नई खादी नीति भी बनाएगा। तो दोस्तों ये था आज का करंट अफेयर्स। चलते हैं रिवीजन के तरफ। तो पिछले वीडियो का रिवीजन का प्रश्न था, हाल ही में राज्य में पटना से बेतिया सड़क मार्ग को कौन सी नई राष्ट्रीय राजमार्ग अधिसूचित किया गया है? तो एन एच एक सौ उनचालीस डब्ल्यू।
ए ऑप्शन सही हो गया। दूसरा प्रश्न था, हाल ही में किस कृषि अनुसंधान संस्थान द्वारा आलू का बीज विकसित किया गया है? तो केंद्रीय आलू अनुसंधान केंद्र पटना, बी ऑप्शन सही हो गया। तो पिछले वीडियो के प्रश्न का सही उत्तर हो गया ए और बी। आज का रिवीजन का प्रश्न है, हाल ही में बिहार के किस विश्वविद्यालय में पहली बार फॉरेंसिक साइंस की पढ़ाई के लिए तैयारी शुरू की गई है? और आज का दूसरा प्रश्न है, हाल ही में किस जिला में खाद्य पदार्थ, फल, सब्जी और मछली की क्वालिटी जांच के लिए combined food and drug laboratory शुरू किया गया है? तो इस दोनों प्रश्न का उत्तर आप लोग को कमेंट बॉक्स में देना है। तो चलिए दोस्तों, आज के लिए इतना ही। आशा करता हूँ आपको यह वीडियो पसंद आया होगा। तो वीडियो अगर पसंद आ रहा है तो वीडियो को लाइक करना ना भूलें तथा अपने दोस्तों में ज़रूर शेयर करें। साथ ही अगर चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल आइकन को दबा दीजिए, जिससे आपको सारे वीडियो का नोटिफिकेशन मिलता रहे। तो मिलते हैं जल्दी फिर एक नए एपिसोड के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, जय बिहार।